तो कैसे हैं आप लोग, मेरा नाम है शुभ्रायन और आज हम शुरू करने वाले एक नया सर्वाइवल सीरीज़, मतलब नया और एक लौता सर्वाइवल सीरीज़ जो कि मेरे चैनल में होगा। तो ये इसका नाम है 100 मेक 100 Episodes. तुम लोगों ने जैसे कि देखा, तो मैं और मैं एक सीड जो है वो मैंने डाला है, एकदम रैंडम सीड है, मतलब मुझे पता नहीं है इसका क्या कुछ है, कुछ पता नहीं है अंदर का, मतलब ऐसे ही टाइप कर दिया और डिफ़िकल्टी मैं नॉर्मल में रखूँगा। तो जैसा कि मैं बोल रहा था कि एक लौता, इसका मतलब क्या हुआ कि पिछला जो मेरा सीरीज़ था वो बंद, सिंपली बंद, और बंद ही नहीं मेरे चैनल से भी मैं हटा दूंगा, क्योंकि मुझे नहीं चाहिए। क्योंकि अगर तुम लोगों में कोई मेरे नए चैनल में आता है और देखता है कि एक ही एपिसोड हो, एक दो एपिसोड करके मैंने सब सीरीज़ बंद कर रहा हूँ, तो मेरा वॉच टाइम जो है वो कम हो जाएगा, इसलिए वो सब बंद। अब मैं मेरा जो कंसंट्रेशन है वो सिर्फ रहेगा इसी सीरीज़ के ऊपर, मतलब 100 एपिसोड वाला जो सीरीज़ है, मुझे 100 एपिसोड बनाना है इस सीरीज़ के ऊपर। तो सबसे पहला जो ये एपिसोड है इसको अभी स्टार्ट करते हैं। तो देख सकते हो मेरा जो सीड मैंने डाला था उसका मुझे कुछ पता नहीं था क्या है उस सीड में, नहीं है, पर इसमें मुझे रैंडमली ये ये जो सीड है वो मिला है। यहाँ पे एक Village भी है, बहुत ही बढ़िया बात है। तो थोड़ा सा मुझे लूट भी पहले से ही मिल जाएगा। यहाँ पे एक बेड है, रिस्पॉन पॉइंट सेट कर देता हूँ। तो बेसिकली मुझे इस पूरे सीरीज़ में करना ही है एक कि इस सीरीज़ के ऊपर मुझे 100 एपिसोड और थोड़ा सा लूट मिल गया, 100 एपिसोड मुझे बनाना है। उठा लेता हूँ जितना लूट मिला है, बाद में काम आएगा। तो बेसिकली मुझे 100 एपिसोड बनाना है, मैं कितना बार बोल चुका हूँ फिर भी मैं बोले जा रहा हूँ कि मुझे 100 एपिसोड बनाना है, क्योंकि मुझे बनाना ही है 100 एपिसोड इसके। तो ये तो वो बड़ा वाला टावर है, इसके ऊपर भी एक चेस्ट होता है, जितना मुझे पता है, मुझे श्योर नहीं है। हाँ देखो यहाँ पे एक चेस्ट है, तो इसमें भी वो घटिया लूट, घटिया नहीं ब्रेड काम का है, पर बाकी के चीज़ें उतना उतना काम का नहीं है। तो ठीक है, नीचे चलते हैं और जाके देखते हैं इस Village में और क्या क्या है नया नया चीज़ें। यहाँ पे भी एक घर है पर कोई चेस्ट नहीं है। ओ यहाँ पे एक लाइब्रेरियन भी है। तो बाद में मेरा जो बुक्स बुक्स का प्रॉब्लम होता है इंचेंटमेंट टेबल बनाने के बाद वो थोड़ा ख़त्म हो गया। यहाँ से मैं बुक्स उठा के ले जा सकता हूँ। और आयरन गोलम भी है, मतलब मैंने अगर गलती से भी एक भी विलेजर को टच भी कर दिया तो ये तो मुझे माफ़ नहीं करने वाला। सिर्फ वीट मिला है मुझे चेस्ट में, कोई नहीं। और वहाँ पे एक डेजर्ट टेम्पल भी है, क्या बात है, बढ़िया। और यहाँ पे ये जो हे हे बेल्स है ये भी मैं बाद में उठा लूँगा। तो वहाँ पे एक फार्मर भी है, बहुत ही बड़ा Village है ये। हाँ बहुत ही बड़ा Village है। और इस साइड इसका प्लेन्स एरिया है, उस साइड है डार्क डार्क ओक फॉरेस्ट और सामने डेजर्ट। सीड तो बहुत ही बढ़िया है। सामने ये देख सकते हो डार्क ओक है। तो एक काम करता हूँ, मैं जल्दी जल्दी से थोड़ा सा पेड़ काट लेता हूँ, थोड़ा सा वुड चॉप कर लेता हूँ, क्योंकि उसके बाद मुझे जाना है उस डेजर्ट टेम्पल में।
तो ठीक है, इस सीरीज़ को तो मुझे कंटिन्यू रखना ही है, तो तुम लोग भी देखो क्या मैं इस सीरीज़ को कंटिन्यू रख पाता हूँ। ये मेरे लिए एक चैलेंज है, क्योंकि जितना बार मैंने सीरीज़ चेंज किया है, क्या बोलूँ तुम लोगों को, एक बार हार्डकोर सर्वाइवल, एक बार सर्वाइवल सीरीज़, एक बार अचीवमेंट गाइड, एक बार स्काई ब्लॉक, एक बार वन ब्लॉक, कितना सारा सीरीज़ मैंने आज तक स्टार्ट किया है पर एक भी कंप्लीट नहीं किया है। इसको तो मैं हंड्रेड एपिसोड करके रहूँगा, इस जो सर्वाइवल मैं सीरीज़ जो कर रहा हूँ इसका हंड्रेड एपिसोड करके रहूँगा। हंड्रेड एपिसोड मतलब वन हंड्रेड एपिसोड यूट्यूब में इसके अपलोड करना करने का मेरा चैलेंज है। तो चलते हैं अभी डेजर्ट टेंपल में। अगर तुम लोग इस जानते नहीं हो ये क्या क्या चीज़ है, तो मैं तुम लोगों को बता दूँ, ये बहुत ही बड़ा एक ट्रैप है, पर यहाँ पे लूट होता है, इसलिए मैं जा रहा हूँ। तो ये जो डेजर्ट टेंपल है इसमें जाने का सबसे अच्छा तरीका यही है, ऐसे जाओ और नीचे देख सकते हो काला रंग का एक प्रेशर प्लेट है, उसको पहले तोड़ लेना है। उसके बाद ये जो चेस्ट है ये इसका लूट तुम्हारा। क्यों तोड़ना है उसका उसका रीज़न मैं थोड़ी देर में बता रहा हूँ। तो रॉटन फ्लैश तो मैं नहीं उठाऊँगा, तो यहाँ पे देख लेता हूँ, यहाँ पे भी कुछ रॉटन फ्लैश। ओ भाई यहाँ पे सैडल भी है एक एक, ये गन पाउडर उठा लूँ, उसके बाद सैडल भी उठा लेता हूँ। और सैडल मिल चुका है तो ये हॉर्स आर्मर भी उठा लेता हूँ, क्योंकि ये भी काम का होगा उसके बाद तो। तो इसमें भी कुछ अरे घटिया लूट, इसमें डायमंड वायमंड गॉड एप्पल ये सब भी मिलता है। गॉड एप्पल मतलब इंचेंटेड एप्पल के बात कर रहा हूँ, इंचेंटेड गोल्डन एप्पल की, उसको गॉड एप्पल भी बोलते हैं, क्योंकि वो जो है वो Minecraft का सबसे रेयरेस्ट फूड है। रेयरेस्ट फूड बोलूँगा, आइटम नहीं, रेयरेस्ट आइटम जो है वो है ड्रैगन एग, क्योंकि वो एक ही मिलता है। तो इसका रीज़न जो मैं बोल रहा था कि ये एक ट्रैप है, इसका देख सकते हो यहाँ पे नीचे टीएनटी है। और अगर तुम लोग बिना जाने यहाँ पे आके कूद गए उस प्रेशर प्लेट के ऊपर, तो बस तुम्हारा खेल ख़त्म, यहीं पे ख़त्म तुम लोग। तो इसलिए मैंने बोला था कि ये ट्रैप है, तो इसलिए इतना संभाल संभाल के ऊपर आना पड़ता है इसमें। तो थोड़ा सा यहाँ से स्टोन भी उठा लेता हूँ, क्योंकि स्टोन से स्टोन के अलावा मैं पिकैक्स मिकैक्स कुछ भी नहीं बना पाऊँगा। तो ठीक है, आठ स्टोन मेरे मेरे पास अभी नौ कॉबल स्टोन हो चुका है, थोड़ा और उठा लेता हूँ, क्योंकि मुझे फर्नेस वर्नेस भी बनाना पड़ेगा, उसके लिए भी एक फर्नेस के लिए आठ कॉबल स्टोन की ज़रूरत होता है। तो ठीक है, अभी हो चुका है पंद्रह, तो ऊपर जाना पड़ेगा मुझे। ऊपर जाने के लिए मैं मेरे पास ये जो सैंड स्टोन है इसका इस्तेमाल करूँगा मैं। तो ठीक है, चलता हूँ ऊपर अभी। और मेरे ऊपर एक ब्लॉक है इसलिए नहीं जा पा रहा हूँ। ये जो है दिख रहा है ये कोई सैंड स्टोन वोन नहीं है, ये टेराकोटा है। ये डेजर्ट में तुम लोगों को मिल जाएगा। और टेराकोटा जो है इसका एक अलग से एक बायोम भी होता है जिसका नाम होता है बैडलैंड्स। तो क्राफ्टिंग टेबल तो मैंने उठा लिया है। यहाँ पे एक फार्मर है, देखता हूँ ये क्या बेचे बेचेगा मुझे। ये यहाँ पे तो शायद बीट रूट लगा हुआ है।
और ये जो विलेजर्स है ये कभी-कभी ये जो कैक्टस लगे हुए हैं यहाँ पे, इससे भी डैमेज खाते हैं। ये तो शायद एक कार्टोग्राफी टेबल, हाँ यहाँ पे एक कार्टोग्राफी टेबल है, यहाँ पे एक कार्टोग्राफर भी है। इसका मतलब इससे मैं मैप खरीद सकता हूँ, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा बाद में। अगर ये, ये जो सीरीज़ है इसको तो मैं पूरा का पूरा 1.14 में नहीं करूँगा। ये जो वर्जन है मेरा Minecraft का ये 1.14.60, क्योंकि बीटा में मैं इसको करना नहीं चाहता हूँ। यहाँ पे वीट है तो ये फार्मर शायद वीट बेचेगा मुझे, और वहाँ पे देख सकते हो डार्क ओक भी है। ये देखता हूँ फार्मर मुझे क्या बेचेगा, मतलब क्या मुझसे ख़रीदेगा, सॉरी, तो आलू ख़रीदेगा मुझसे। क्या यार, खेती कर रहा है वीट की और जब ख़रीदने की बारी आए तो मुझे मुझसे आलू ख़रीदेगा, ये तो अच्छी बात नहीं है ना। तो ठीक है, आसपास मैं थोड़ा सा घूम लेता हूँ। ओ ओ भाई, ओ भाई, यहाँ पे एक ब्लैक स्मिथ भी है। तो तुम लोगों को अगर नहीं पता ये स्ट्रक्चर ठीक से देख लो, यहाँ पे बहुत ही ओपी। हाँ मैंने बोला ही क्यों, सिर्फ एक आयरन के पैंट के लिए, मतलब दो आयरन के पैंट और कुछ आयरन के लिए उतना बढ़िया लूट तो मिला नहीं, पर यहाँ पे डायमंड वायमंड भी मिल सकते हैं, ऑब्सिडियन भी मिल सकते हैं तुम लोगों को। इसलिए यहाँ पे अगर तुम लोगों को ये वाला स्ट्रक्चर मिले तो यहाँ पे घूम के ज़रूर जाना। तो यहाँ का फर्नेस जो है मैं उठा लेता हूँ, क्योंकि इनका कोई काम का नहीं है फर्नेस। अगर ब्लास्ट फर्नेस होता तो काम का होता, पर फर्नेस कोई काम का नहीं है। तो ठीक है, अभी मेरे, मुझे जो है अपने लिए एक छोटा सा जगह ढूंढना पड़ेगा जहाँ पे मैं सेटल हो सकता हूँ। मतलब सेटल मतलब इन विलेजर्स के साथ मैं रहने वाला हूँ नहीं इनके घर में, ये छोटे-छोटे गंदे से घर में बिल्कुल। और इस तरफ है एक स्वम्प बायोम, वहाँ पे शुगर केन भी उठा के लेके आता हूँ जल्दी से। शुगर केन बाद में बहुत ज़्यादा काम आता है और वो बहुत धीरे-धीरे बड़ा होता है शुगर केन। तो एक काम करता हूँ, सबसे पहले तो मैं एक बकेट भी बना लेता हूँ जो आयरन मिले है, और उससे मैं ये जो बकेट है इसको भर लेता हूँ पानी से, क्योंकि पानी जो है वो बाद में काम आएगा। अगर मैं डेजर्ट के अंदर चला जाऊँ तो डेजर्ट में जो है वो पानी मिलने का चांसेस थोड़ा कम रहता है, थोड़ा थोड़ा, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा कम। डेजर्ट में भी नदी तुम लोगों को मिल जाएगा, पर थोड़ा सा कम होता है मिलना। जैसे कि तुम लोग देख सकते हो यहाँ पे एक नदी है उस डेजर्ट में। पर तो एक काम कर लेता हूँ मैं जल्दी से अपने लिए एक जगह ढूंढ लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे जो आसपास जो पेड़ दिख रहे हैं तुम लोगों को, ये सब काट दूंगा। अरे बालक यहाँ पे क्या कर रहे हो? अरे मैं तो बीच बॉय शुभ की तरह बोलने लगा। तो यहाँ क्या एक नेचुरल केव है? लगता तो नहीं है भाई, नहीं ये केव में नहीं है। अरे यार ये तो मुश्किल हो गया। तो यहाँ पे एक पीक भी है। तो ये जो जगह देख रहे हो तुम लोग, ये प्लेन्स थोड़ा सा जगह, ये वाला मैं अपने लिए ये चॉइस करता हूँ। यहाँ पे मैं अपना जो बेस है वो छोटा सा बेस अभी के लिए, मतलब स्टार्टिंग के लिए ये वाला इस जगह को अपने लिए एक बेस बनाऊंगा। और बेड बना, बेड में बनाने की ज़रूरत नहीं है, इस Village से मैं एक बेड चुरा के ले जाऊँगा। किसी को बताना मत मैंने बेड चुराया है, किसी को बताना मत।
उन लोगों को पता भी नहीं चलेगा, इतना सब डफर है। तो अपने लिए यहाँ पे रख दे, रख दूँगा मैं बेड, अपना क्राफ्टिंग टेबल इसके बगल में ही रख देता हूँ। टीएनटी नहीं रखना है तो ठीक है, देख सकते हो क्राफ्टिंग टेबल में रख दिया है। अब बनाना है मुझे चेस्ट, एक ही चेस्ट बन पाया। अरे एक चेस्ट तो मैं थोड़ी देर में ही भर दूंगा, वहाँ से चेस्ट उठा लेना चाहिए था। कोई नहीं, एक काम करता हूँ अपने लिए मैं एक पिकैक्स बना लेता हूँ आयरन का, क्योंकि तीन आयरन मेरे पास पड़े हुए हैं। और गोल्ड का पिकैक्स बोलो ही मत, गोल्ड का सब कुछ बेकार होता है, मत बनाना कभी भी। तो ठीक है, अपने लिए अभी एक एक्स और एक पिकैक्स और सब कुछ बना लेता हूँ। उसके बाद जाता हूँ मैं पेड़ काटने, बहुत ज़्यादा पेड़ काटने। अभी मुझे पेड़ काटना है जल्दी जल्दी से, तो शुरू करते हैं। तो भाई अभी हो चुका है रात, थोड़ी देर थोड़ी देर में ही रात हो गया, क्योंकि मैं वहाँ पे घूम रहा था, इसीलिए इतना इतना सा टाइम में ही रात हो चुका है। तो अभी मुझे जल्दी जल्दी से जाके सो जाना पड़ेगा। ये रहा मेरा बेड, और बेड पे जाके क्लिक किया और सो गया। बहुत ही बढ़िया, एकदम ओपी, कोई मॉन्स्टर को स्पॉन होने ही नहीं दिया मैं। अगर मॉन्स्टर स्पॉन हो गया तो इन विलेजर के नसीब में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाएगा, क्योंकि वो लोग आके उनको मार देगा। तो ठीक है, अपना जो काम था वो कंटिन्यू करते हैं। मतलब पेड़ जो है लकड़ी जो इकट्ठा कर रहा था मैं फिर से करूँगा। तो भाई ठीक है, देख सकते हो मेरा, मैं कब से लकड़ी इकट्ठा कर रहा हूँ बहुत ज़्यादा। और तुम लोग अभी जो आवाज़ है वो ध्यान से सुनो एकदम, मैं चुप कर रहा हूँ। सुनाई दिया आवाज़? मेरे चलने की वजह से अगर ना सुनाई दे तो माफ़ कर देना मुझे। पर यहाँ पर जो है वो स्लाइम है, हाँ स्लाइम। तो स्लाइम ये शायद हो सकता है एक स्लाइम चंक हो सकता है, पर उसमें कोई प्रॉब्लम तो है नहीं, कोई बड़ी बात। तो यहाँ पे देख सकते हो मैंने कितना ज़्यादा ट्री जो पेड़ है वो काटे हैं, सब जगह सैपलिंग वैपलिंग गिरे हुए हैं। तो ये जो जगह है ये शायद से एक स्लाइम चंक है, और नहीं भी हो सकता है क्योंकि ये स्वम्प है, स्वम्प में स्लाइम जो है वो नेचुरली स्पॉन होते हैं। तो मैं जो पेड़ काट रहा था उस टाइम में थोड़ा सा खाना भी इकट्ठा कर रहा था, इसलिए मेरा जो लेवल है वो थोड़ा सा इकट्ठा हुआ है। तो अभी जाके मुझे अपना जो ये जो चिकन मैंने मारा अभी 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 उसको रोस्ट करके खाना पड़ेगा। उसके बाद रोस्ट करने के लिए कुछ नहीं, सिर्फ तुम्हें फर्नेस चाहिए, बस हो जाएगा रोस्ट। और देख सकते हो मेरे पास कितने सारे लकड़ी आ चुका है अभी। अभी इनसे मैं बना लेता हूँ प्लैंक्स, और फिर प्लैंक्स से मैं बना लूँगा चेस्ट अपने लिए, क्योंकि एक चेस्ट नहीं भाई, कम से कम मुझे बारह चेस्ट चाहिए। एक तो मेरे पास पहले से है और मैंने बना लिया है ग्यारह चेस्ट। तो ये कुल मिला के हो चुके हैं, कुल मिला के बारह चेस्ट। तो ये जो चेस्ट है इनको मैं ठीक से रख देता हूँ और टीएनटी को कोशिश करता हूँ ना रखने की, क्योंकि टीएनटी बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होता है, तुम लोगों को पता ही होगा। तो एक के ऊपर एक ऐसे करके तीन चेस्ट में रखूँगा, डबल चेस्ट रखूँगा, सिंगल चेस्ट नहीं। उसके बाद यहाँ पे बगल में रखूँगा। तो बारह चेस्ट है इसलिए यहाँ पे तीन बाई तीन करके दो चेस्ट का जो है वो आएगा। तो यहाँ पे ये चेस्ट कब कब आएगा, कब आ गया मुझे पता भी नहीं चला। इसको भी लगा देता हूँ। ये अरे लग जा, ये लगा दिया, ये भी हो चुका है। तो अभी जो है वो मैं अपना जो चिकन है उसको मैंने मारा था, इस अभी तो अभी तो मेरे पास तीन रॉ चिकन है, इसको मैं रोस्ट कर लेता हूँ, इससे मुझे मिल जाएगा कुक्ड चिकन। तो अभी तो मेरे पास चारकोल वारकोल कोल मोल कुछ भी नहीं है, तो मुझे स्टिक से ही करना पड़ेगा। ओ मेरे पास तो पहले से ही खाना है, मैंने देखा ही नहीं, मेरे इन्वेंट्री में पहले से ही ब्रेड था। तो ब्रेड बहुत ही अच्छा फूड सोर्स है। तो ये जो स्टिक है मैं निकाल लेता हूँ। अरे एक स्टिक स्टिक की वेस्ट करूँ, दो कुक कर लेता हूँ ना। तो ब्रेड बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो ठीक है, मैं ये जो चेस्ट है इनको सजा देता हूँ। तो भाई अभी बहुत देर हो चुका है, तो मैं मैंने जो इन्वेंट्री में जितने भी सामान है वो सब के सब मैंने जो देख सकते हो मैंने इन्वेंट्री एकदम खाली कर दिया है। अभी पीछे जो चेस्ट है ये सब भर दिया है। मेरे पास एक लेदर था, वो भी मैंने आइटम आइटम फ्रेम बना के यहाँ पे लगा दिया है, ताकि मुझे पता चलता रहे कि इसमें वुड है। मतलब एकदम वुड रिलेटेड जितने भी सामान है वो इस चेस्ट में रखूँगा। और यहाँ पे जो हथियार वथियार होंगे वो रखूँगा। इसके ऊपर जो है यहाँ पे होंगे नेचुरल चीज़ें, और यहाँ पे हो गए खाने का चीज़ें, और यहाँ पे होगा जो मॉब ड्रॉप्स है वो, और नीचे वाले में ऑर्ड्स। और ये दो चेस्ट मुझे एक्स्ट्रा लगाना पड़ा, एक में होगा कबल स्टोन और एक में होगा जंक। जंक मतलब यहाँ पे ऐसे चीज़ें होंगे मतलब जो कि किसी और चेस्ट में फिट नहीं होंगे, इसी को मैं जंक बोल रहा हूँ और कुछ नहीं। तो दो चेस्ट मुझे फिर से बनाना पड़ा। अब चलता हूँ मैं Village में। Village में जाके थोड़ा सा लूट कर लेता हूँ, इधर उधर देख लेता हूँ क्या इसमें इस Village, ये जो Village है यहाँ पे क्या क्या चीज़ें हैं। यहाँ पे एक रॉटन फ्लैश मिल गया मुझे, बहुत बढ़िया। और बिल्ली बिल्ली घूम रहा है यहाँ पे बहुत ज़्यादा। एक को तो हाईजैक ज़रूर करूँगा, मतलब एक को तो टेम ज़रूर करूँगा। यहाँ पे लाइब्रेरियन है, ये क्या बेचेगा मुझे? Book shelf. At don't you dare मुझे बुक शेल्फ बेचने की। अरे मजाक कर रहा था, कोई बात नहीं। तो उसका जो ट्रेड है उसको मैं चेंज कर सकता हूँ, कोई बात नहीं। और यहाँ पे एक वंडरिंग ट्रेडर भी आ चुका है, तो ये क्या बेच रहा है? वही टट्टी, वंडरिंग ट्रेडर का टट्टी।
तो ये जो हेवेल्स है ये मेरे लिए बहुत ज़्यादा प्रॉफिटेबल है। मैं जल्दी जल्दी से ये उठा लेता हूँ और इसके बाद इसका वीड बना के मैं इन्हीं को बेच दूँगा और एमराल्ड कमाऊँगा बहुत ही ज़्यादा। ये सुनने में तो बहुत ही गंदा लगता है, पर क्या जा सकता है ये अभी। तो ठीक है, जल्दी जल्दी से मैं आसपास पूरा जो ये Village है ये लूट लेता हूँ। तो भाई मैंने जो Village में जितना सामान था सब कुछ लूट लिया है, चेस्ट में सब देख लिया है। तो मेरे पास बहुत सारा हेवेल अभी आ चुका है और सामने एक सीप है, उसको मैं मार के आता हूँ, क्योंकि क्यों ना मारूँ, ये मेरे जगह पे आ गया है तो इसको तो मारना पड़ेगा। तो ठीक है, मेरे पास देख सकते हो पूरे के पूरे एक स्टैक अभी हेविल आ चुका है और मैं, मैं वंडरिंग ट्रेडर का जो लामा है उसको मैंने मार दिया है और उससे मुझे दो लीड मिला है और दो मिला था लेदर, उससे मैंने ये देख सकते हो आइटम फ्रेम भी बना दिया है। और जब जब मुझे लेदर मिलता रहेगा मैं ऐसे ही आइटम फ्रेम बना दूंगा। तो अभी के लिए मेरे इन्वेंट्री में जो चीज़ें देख रहे हो वही मुझे Village से मिला है, तो इसको भी मुझे रखना पड़ेगा। तो हेबेल को अभी तो मैं ये सब कुछ रखूँगा, उसके बाद अपने लिए जो टूल्स है वो टूल्स बनाऊँगा, उसके बाद मैं चलूँगा माइनिंग के लिए। स्ट्रिप माइनिंग मैं कर सकता हूँ, पर मुझे स्ट्रिप माइनिंग करना नहीं है, मुझे एक कोई एक अच्छा सा केव ढूंढ के उसमें माइनिंग करना है, क्योंकि उससे मुझे आयरन जो आयरन की जो मात्रा है वो ज़्यादा मिलेगा। स्ट्रिप माइनिंग जब मैं करूँगा तब तो मुझे सिर्फ और सिर्फ डायमंड ज़्यादा मिलेगा। मतलब स्ट्रिप माइनिंग में सब कुछ मिलता है पर डायमंड भी मिलता है। डायमंड मिलने के जो चांसेस होते हैं वो ज़्यादा होते हैं आयरन से। तो भाई प्रिपरेशन हो चुका है कंप्लीट। तो यहाँ पे मैं वॉइस रिकॉर्ड बाद में कर रहा हूँ, इसलिए तुम लोगों को वहाँ पे एक थोड़ा सा जंप मिला होगा वीडियो में, तो वॉइस मैं बाद में डाल रहा हूँ गेम रिकॉर्ड करने के बाद। तो ठीक है, अभी देख सकते हो मैंने पूरा का पूरा प्रिपरेशन कंप्लीट कर लिया है और मेरा इन्वेंट्री में देख सकते हो सामान, तीन पिकैक्स है मेरे पास, खाना भी है मेरे पास, थोड़ा बहुत स्टिक्स भी मैंने ले लिया है। और एक काम करूँगा मैं प्लैंक्स भी ले लूँगा, क्योंकि माइन में जब माइनिंग करने जाऊँगा तब ये प्लैंक्स बहुत ज़्यादा काम में आएंगे। तो अभी के लिए मेरे पास तो टॉर्चेस एक भी नहीं है, तो मैं कोल, चारकोल या कोल नहीं है, चारकोल मैं बना सकता हूँ पर बनाऊँगा नहीं, क्योंकि कोल मुझे यहीं पे सरफेस में मिल जाएगा, मुझे पता है। तो यहाँ पे सामने एक केव है, इसमें मैं जाऊँगा। ये बहुत ही ज़्यादा गहरा केव है, देख सकते हो। ये पूरा का पूरा डायमंड लेवल तक जाता है, ये है या नहीं मुझे पता नहीं है, पर मुझे लगता है जाएगा। और यहाँ पे कोल भी है, इसलिए मैंने चारकोल नहीं बनाया था। तो जल्दी जल्दी से मैं ये जो कोल है ये इकट्ठा कर लेता हूँ। और कोल जो है वो बहुत ही ज़्यादा मतलब ऐसा रिसोर्स है ना, वो तुम लोगों को जहीं जहाँ कहीं भी मिलेगा ना, एकदम झुंड बना के मिलेगा, एकदम बहुत सारा एक साथ मिलेगा।
तो ठीक है, यहाँ पे देख सकते हो मुझे बहुत सारा कोल मिल चुका है। तो इससे मैं अब बना सकता हूँ टॉर्चेस अपने लिए भर भर के, और टॉर्चेस बना सकता हूँ। इसका मतलब केप के नीचे भी मैं जा सकता हूँ, क्योंकि लाइटिंग के कोई प्रॉब्लम अब आएगी नहीं। तो यहाँ पे जितना भी कोल था मैंने तो उठा लिया है, तो फिक्र मत करो, अभी नीचे मुझे और भी कोल मिलेगा। ये सब कोल जो है ये मेरे लिए ही है, ये जो सिंगल प्लेयर वर्ल्ड है, इसलिए यहाँ पे जितना भी चीज़ें है वो सब मेरा है, मैं आसानी से लिख सकता हूँ। तो यहाँ पे जो ये पानी का जो स्रोत है ये नीचे जा रहा है, बाद में जाके मुझे ये प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, तो अभी इसको बंद कर देता हूँ मैं। इसको बंद करने के लिए मुझे सिर्फ इसके सामने जाना पड़ेगा, और जहाँ से ये जो सोर्स है ये निकल रहा है वहाँ पे जाके कोई ब्लॉक लगा देना पड़ेगा, बस ये जो सोर्स है ये ख़त्म हो जाएगा। तो देख लो तुम अपने आप ही। तो देख सकते हो मैं यहाँ यहाँ पे अभी जो है सोर्स के वहाँ पे पहुँच चुका हूँ, और जाके यहाँ पे मैं अब एक कॉबलस्टोन जो है वहाँ पे लगा दूँगा। तो ये पूरा का पूरा जो पानी का स्रोत है देख रहे हो नीचे तक जा रहा है, ये बंद हो जाएगा। ये देखो, ये दो जैसे ही लगाया ये ख़त्म। और यहाँ पे एक और वाटर सोर्स है, तो ये भी बंद कर, यहाँ पे भी एक और है, ये भी बंद किया। तो देख सकते हो ये पूरा का पूरा नीचे, अरे मैं गिरा नहीं था, अरे पानी में गिरा, कोई बात नहीं। तो नीचे मैं आ चुका हूँ, पानी में गिरने के बाद मैं नीचे आ चुका हूँ, और यहाँ पे एक केव की एंट्री है, तो मैं जाके देख लेता हूँ इस केव में। तो यहाँ पे मुझे टॉर्चेस की ज़रूरत पड़ पड़ना स्टार्ट हो गया, तो टॉर्चेस मैं बना लेता हूँ, और इसलिए मैं स्टिक्स अपने साथ लेके आया था। तो अभी मैं जाने वाला हूँ केव में, और यहाँ पे आते ही मुझे आयरन मिल चुका है। तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा शुरुआत हुआ है अपने जो सफ़र की, उसका बहुत ही बढ़िया शुरुआत हुआ है। तो ठीक है, चार ही आयरन मिल पाए हैं, पर कोई नहीं, अभी तो सिर्फ शुरुआत है। तो यहाँ यहाँ से दो तरफ रास्ता जा रहा है, तो मैं एक काम करता हूँ ऊपर पहले जाता हूँ, और ज़ॉम्बी की आवाज़, अरे भाई वहाँ पे कॉबलस्टोन, हाँ मैंने एकदम सही सोचा था। यहाँ पे एक ज़ॉम्बी स्पॉनर, यहाँ पे एक मुझे मिल चुका है एक ज़ॉम्बी स्पॉनर। तो ये जो इन्फिनिटली, ये जो स्पॉनर है ये एकदम इन्फिनिटिवली एकदम स्पॉन करने लगेगा ज़ॉम्बी अगर मैं इसको लाइट नहीं करूँगा यहाँ पे, इसलिए मैं टॉर्च लगा रहा हूँ, क्योंकि इससे ये जो स्पॉनर है ये रुक जाएगा और ये जो ये जो है ये ज़ॉम्बी स्पॉन नहीं करेगा। तो यहाँ पे चेस्ट भी है दो, देख लेता हूँ लूट क्या है। यहाँ पे कुछ बोन्स है, एक आर्मर और कुछ स्ट्रिंग, बस यही, उतना बढ़िया नहीं है। यहाँ पे भी गॉड एप्पल मिल सकता है मुझे, पर मिला नहीं। और यहाँ पे और फिर से टट्टी, पर एक नेम टैग मिल गया है जो बेडरॉक एडिशन में एकदम टट्टी चीज़ है, कोई यूज़ नहीं है। और पंपकिन सीड भी मिला है, ये अच्छा चीज़ मिल गया है। तो चेस्ट भी मैं इस बार उठा लूँगा, क्योंकि पिछली बार मैं नहीं उठाया था और मुझे बनाना पड़ गया था, इसलिए मैं उठा लिया। और इसका जो है एक स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ जल्दी जल्दी से।
क्योंकि बाद में मुझे इसको कन्वर्ट तो करना होगा ना, इसी मैंने एक स्क्रीनशॉट ले लिया है। अब चलता हूँ नीचे एक्सप्लोर करने। यहाँ पे मुझे पानी मिल गया है और ये जो केव है वो बहुत डीप तक जा रहा है, दिखने में लग रहा है, लग रहा है मुझे। तो चलता हूँ मैं नीचे, और ये तो और भी नीचे गया और वहाँ पे बहुत सारा ज़ॉम्बी और स्पाइडर के आवाज़ मुझे आ रहा है, दिख भी रहा है वो लोग। ये आया ज़ॉम्बी, जल्दी जल्दी से मारता हूँ इनको। वहाँ पे एक स्पाइडर भी है और ज़ॉम्बी भी है उस तरफ, क्या बात है। ये ज़ॉम्बी तो गया, ये स्पाइडर आजा अब तू, तेरी बारी है अब। ये स्पाइडर भी गया है और ये एक ज़ॉम्बी कंफ्यूज हो गया है। उस तरफ भी ज़ॉम्बीज़ है, उस तरफ भी एक, एक और स्पॉनर। अरे पीछे से स्नीकिंग अटैक, स्नीक अटैक आया है मेरे ऊपर, पर मैंने संभाल लिया है, कोई बात नहीं। पीछे से मारता है ज़ॉम्बी। यहाँ पे आयरन और कोल भी है। एक काम करता हूँ मैं जल्दी जल्दी से थोड़ा सा खाना खा लेता हूँ, उसके बाद वो जो साइड है उस साइड में पूरा टॉर्च लगा के आता हूँ। अगर मैं ऐसा नहीं करूँ तो वहाँ पे भी स्पॉन होके मुझे फिर से अटैक कर सकता है, इसलिए मैं ऐसा कर रहा हूँ। तो ये तो चलते ही जा रहा है, कितना लंबा केव है रे। मुझे अगर ऐसा कोई केव मिल जाए ना जहाँ पे केव मिला मिलता है ना, तो मैं सोचता हूँ कि इसका डेड एंड कहाँ पे है। तो जब डेड एंड मिलता है मुझे सबसे ज़्यादा, अरे बेबी ज़ॉम्बी भागो, अरे भागो, अरे तलवार कहाँ गया मेरा, भागो भागो नीचे भागो। अभी मरने वाला है, मर चुका है। बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है, नॉर्मल ज़ॉम्बी से भी ज़्यादा खतरनाक होता है, क्योंकि इसकी स्पीड की वजह से बहुत ज़्यादा स्पीड होता है इसमें। तो ठीक है, यहाँ पे आ चुका है एक डेड एंड। तो एक काम करता हूँ मैं अब धीरे धीरे यहाँ पे जो जितने भी रिसोर्सेस है वो उठा के चला जाता हूँ मैं। तो ठीक है, तो भाई अभी आज मैं जो जितने भी रिसोर्सेस थे मैंने सब उठा लिया है। तो अभी देख सकते हो मैं आ चुका हूँ फिर से इसी जगह पे। तो यहाँ पे मैं फिर से अभी एक्सप्लोरिंग जो है वो स्टार्ट कर रहा हूँ। यहाँ से एक और जो है वो नीचे जा रहा है, यहाँ से चलते हैं नीचे, वहाँ पे आयरन भी है और यह ऊपर भी जा रहा है एक जगह, या इस साइड भी जा रहा है। ये डेड एंड क्यों नहीं आता है मेरे, क्या पता। डेड एंड मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है। तो एक काम करता हूँ, इस आयरन को तोड़ता हूँ। डेड एंड क्यों नहीं मिल रहा है? और नीचे भी है, और यहाँ पे ग्रावेल ही ग्रावेल पूरा का पूरा। और यहाँ पे भी आयरन है ऊपर, इसको भी तोड़ लेता हूँ जल्दी जल्दी से। और यहाँ पे भी है, कितना सारा है भाई। अरे भाई ग्रावेल गिर गया पूरा का पूरा। ये यही तो यही तो मुश्किल होता है, ग्रावेल गिर जाता है और रास्ता पूरा का पूरा बंद हो जाता है। मैं एक काम करता हूँ वापस चलता हूँ। नहीं नहीं ग्रावेल तो मेरे पास शवल तो है ना, इसे खोद के मैं उस पार चला जाता हूँ। अगर कुछ आयरन वायरन मुझे मिल जाए तो। आयरन बेडरॉक एडिशन में अगर तुम लोगों को नहीं पता तो आयरन फार्म जो है वो पॉसिबल नहीं है, इसीलिए आयरन जो है बेडरॉक एडिशन में डायमंड से भी ज़्यादा कीमती होता है।
और जावा एडिशन में आयरन फार्म जो है वो पॉसिबल है, इसलिए इतना ज़्यादा कीमती नहीं होता है आयरन। तो यहाँ पे एक डेड एंड है, बहुत ही बढ़िया बात है ये तो। तो ठीक है, फिर से यहाँ पे जितने भी रिसोर्सेज है मैं एक काम करता हूँ, सबके सब उठा लेता हूँ जल्दी जल्दी से। वो भाई बाल बाल बचा मैं। तो यहाँ पे एक टॉर्च लगाता हूँ, उसके बाद दिखाता हूँ क्या हुआ। तो वीडियो में रिकॉर्ड नहीं कर रहा था इसलिए पहले वाला हादसा तो नहीं दिखा सकता, पर यहाँ पे एक और है शायद। हाँ वो देखो ना, इसको कहते हैं क्रीपर। तो ये फटता है, अगर तुम इसके सामने जाओगे तो ये फट जाएगा। तो अभी इसको मैं फटाना तो फुटाना तो नहीं चाहता हूँ, इसलिए भागता हूँ मैं अभी। इसको मारने का एक ही तरीका है, पीछे जाओ, इसको मारो, फिर पीछे जाओ और फिर मारो, मारने के बाद फिर पीछे जाओ, ऐसे करके इसको मारना पड़ता है। अगर तुम इसके ज़्यादा सामने चले गए तो ये फूट जाएगा। तो देख सकते हो मैंने इसको मार दिया है। और यहाँ पे बहुत सारा आयरन वायरन भी है, मैं मुझे ये अभी उठाना पड़ेगा। तो ठीक है, अभी बहुत देर से मैं माइनिंग कर रहा हूँ। यहाँ पे एक और डेड एंड मुझे मिल चुका है। तो आयरन वायरन जितना भी है मैं एक काम करता हूँ, उठा लेता हूँ। मेरा पिकैक्स जो है देख सकते हो लिटरली अभी टूटने ही वाला है थोड़ी देर में। और ये मेरा दूसरा पिकैक्स है, मतलब पहला जो पिकैक्स था वो भी वो अभी तो टूट चुका है। और आयरन तो मुझे बहुत सारा मिल ही चुका है, मुझे लगता है एक स्टैक के करीब तो आयरन कम से कम मुझे मिला ही है। यहाँ पे भी एक आयरन है, एक नहीं है, ऊपर भी है। मेरा पिकैक्स जो है वो अभी तो टूटने ही वाला है एकदम। ये तो पिकैक्स जो है ख़त्म ही है, सोच लो। और एक से दो ब्लॉक बस, ये देखो टूट भी गया। तो ये मेरा आयरन का पिकैक्स जो है यही लास्ट है। अभी तो मेरे पास बहुत सारे आयरन है, मैं बहुत सारे पिकैक्स अभी आयरन के बना सकता हूँ, इसलिए इसको यूज़ कर रहा हूँ। तो यही होता है फ़र्क स्ट्रिप माइनिंग में और केव माइनिंग में। देख सकते हो मेरे पास अभी 64 और 22, मतलब एक स्टैक के साथ 22 और आयरन और है, बहुत सारे आयरन है। तो इसीलिए मैं यूज़ कर रहा हूँ। अगर मैं अभी स्ट्रिप माइनिंग करता तो स्ट्रिप माइनिंग में मुझे अब तक शायद डायमंड जो है वो मिल चुका होता, पर आयरन जो है वो नहीं मिलता। डायमंड आयरन से ज़्यादा कीमती नहीं है, मतलब उल्टा है, आयरन जो है वो डायमंड से ज़्यादा कीमती है। क्योंकि आयरन तुम लोग को अगर पता नहीं है तो तुम लोग जान लो कि आयरन से इस्तेमाल करके तुम लोग सब कुछ कर सकते हो। मतलब आयरन का इस्तेमाल ज़्यादा होता है। डायमंड से तुम लोग एक आर्मर बना सकते हो, तलवार बना सकते हो, टूल्स जो है वो बना सकते हो। बस डायमंड का जो इस्तेमाल है वो बस इतना ही है। पर आयरन से तुम लोग हॉपर बना सकते हो। आयरन हर चीज़ में, हर हर मैकेनिकल चीज़ जो तुम लोगों को Minecraft जो है उसको ऑटोमेटिक करेगा, उसमें उसमें लगता है आयरन। तो इसलिए आयरन ज़्यादा ज़रूरी है डायमंड से। तो देख सकते हो मैं अभी अभी स्पॉनर, जो स्पॉनर मिला था ज़ॉम्बी, उसके उसके पास पहुंच चुका हूँ। और अभी जो है वो ये यहाँ पे वो जो बड़ा वाला होल था वो यहाँ पे है। बारिश हो रहा है ऊपर, तो ऊपर चलना चढ़ना पड़ेगा मुझे। यहाँ पे भी आयरन है, उठा लेता हूँ। फ्री का आयरन जितना मिले उठा लो, क्योंकि बाद में काम आएगा।
ओ यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा ही आयरन है, ज़्यादा नहीं पाँच ही था। तो यहाँ से ऊपर कैसे जाना है, तो चढ़ के, यहाँ से जो ऊपर है मैं चढ़ के जाने वाला हूँ। चढ़ के मतलब अपने पैर के नीचे ब्लॉक लगा लगा के जाने वाला हूँ। कैसे तुम लोगों को अगर नहीं पता है तो देख लो। तो देख सकते हो यहाँ से शायद, शायद मैं अगर करूँ तो मुझे मेरे सर के ऊपर ज़्यादा ब्लॉक बचेगा नहीं। तो मेरे पास कबल स्टोन जो है वो मैं अभी कबल स्टोन यूज़ करूँगा। तो ऐसे करके तुम लोगों को अपने पैर के नीचे क्लिक करते जाना है। तो जैसे ही क्लिक करोगे और कूदते जाना है उसी टाइम, अगर तुम नहीं कूदोगे तो नहीं होगा। तो देख सकते हो मैं बहुत ऊपर आ चुका हूँ। मेरे ऊपर एक ब्लॉक है, इसको तोड़ना पड़ेगा मुझे। इसके ऊपर तो डर्ट होगा एकदम श्योर। तो मुझे थोड़ा सा उस साइड करना था पर कोई नहीं, इसको मैं तोड़ देता हूँ। और ये तो डर्ट है, इससे सबल से काम जल्दी होगा। तो ठीक है, मैं पहुंच चुका हूँ केप से अभी ऊपर। तो अभी इस यहाँ पे एक थो, थोड़ा सा निशा, निशान मैंने छोड़ दिया है। और ये जो Village है, ये रात हो रहा है क्या? अरे लाइट लाइटिंग से तो यही लग रहा है कि रात हो रहा है, पर रात नहीं हो रहा है क्योंकि बारिश हो रहा है अभी। तो मेरे पास जितने भी आयरन है अभी, वो जो आयरन है उनको मैं अभी स्मेल्टिंग करने, करने के लिए रखने वाला हूँ। तो देख सकते हो मेरे पास बहुत ज़्यादा आयरन भी आ चुका है, कोल भी आ चुका है। करीबन दो स्टैक कोल, कोल जो है वो आ चुका है। तो एक स्टैक कोल मैं इस फर्नेस में रखता हूँ और दूसरे स्टैक जो है उस, ये तो पूरा स्टैक भी नहीं है, इसमें, इसमें रख देता हूँ। और जो आयरन है इसमें स्मेल्ट करने के लिए दे देता हूँ। तो जब तक ये जो आयरन है वो स्मेल्ट होगा तब तक मेरा जो इन्वेंट्री देख रहे हो ना, एकदम गंदा सा भरपूर इन्वेंट्री, इसको भी थोड़ा सा खाली कर लेता हूँ। थोड़ा कोल अपने पास भी रखता हूँ क्योंकि टॉर्चेस बनाने में काम आएगा। तो ठीक है भाई, देख सकते हो बारिश जो है वो थम चुका है। और मैं थोड़ा सा इधर उधर टॉर्चेस भी लगा दिया है, Village में जाके थोड़ा सा टॉर्चेस भी मैंने लगा दिया है। तो यहाँ पे आयरन जो है वो स्मेल्टिंग अभी हो रहा है, आयरन जो है वो अभी तैयार हो रहा है धीरे धीरे। तो बहुत ही जल्दी ये वाला जो फर्नेस है इसमें, इसमें तो कंप्लीट होने वाला है, पर इसमें अभी भी 44 बचे हुए हैं, इसमें अभी टाइम लगेगा। 41 आयरन और अभी आयरन इंगेट मुझे मेरे पास हो चुका है। तो इससे मैं बना लेता हूँ अपने लिए आयरन का Full Set. मेरे पास जो है वो ट्राउज़र मतलब पैंट जो है मेरे पास पहले से ही था, इसलिए मुझे मैंने सिर्फ चेस्ट प्लेट, हेलमेट और बूट्स बनाया है। तो अभी भी मेरे पास बीस आयरन जो है वो बच चुके हैं, ये इसको इस चेस्ट में रख देता हूँ। और तो बाकी तो वहाँ पे फर्नेस में स्मेल्ट हो रहा है, तुम लोगों को दिखाई है। तो आज के एपिसोड के लिए बस इतना ही। तो अगर आप लोगों को ये जो एपिसोड है ये पसंद आ जाए, मुझे पता है बहुत ज़्यादा लंबा हो चुका है, कम से कम तीस मिनट तक का एपिसोड तो ये है ही है। तो ये जो एपिसोड अगर आप लोगों को पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, लाल वाला जो बटन है उसको दबाना मत भूलना क्योंकि वही सब्सक्राइब बटन है, वो अगर तुम लोग दबाओगे तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी मिलेगी। और मैं कोशिश करूँगा कोशिश करूँगा 100 एपिसोड करने की। तो ये बहुत जल्दी तो होने वाला है नहीं, अभी तो सिर्फ एपिसोड वन है, ऐसे ही करके एपिसोड आते जाएंगे। तो अब आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले न्यू गेमिंग एपिसोड में, तब तक के लिए गुड बाय।